चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 है, अंतर्विष्ट कार्यों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? Which of the following statement about inclusion bodies is incorrect. तो यहाँ पर आपसे पूछा हुआ है कि जो इंक्लूजन बॉडी है उनके लिए कौन सा कथन गलत है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है ये किसी झिल्ली से घिरे नहीं होते, दूसरा ये खाद्य कणों को अंतर्ग्रहण में शामिल होते हैं, तीसरा ये कोशिका द्रव में स्वतंत्र रूप से होते हैं और चौथा ये कोशिका द्रव में निश्चित पदार्थों को व्यक्त करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन टू, ये खाद्य कणों के अंतर्ग्रहण में शामिल होते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, सुकेंद्रीय कोशिकाओं में ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड के निर्माण का मुख्य स्थल कौन सा होता है? Which is the important site of formation of glycoprotein and glycolipid in eukaryotic cells. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दूसरा है पेरोक्सिसोम, थर्ड है गोल्जी बॉडी और फोर्थ है ग्लाइकोसोम्स। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है गोल्जी बॉडी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो गोल्जी का है यह ग्लाइकोप्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड का निर्माण का प्रमुख स्थल है। जो खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती हैं यानी कि जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती हैं उनके द्वारा प्रोटीन का संश्लेषण होता है तथा जो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है यानी कि स्मूथ वाल इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है उसमें लिपिड का संश्लेषण होता है। अब ये दोनों प्रोटीन और लिपिड गोल्जी काय के सिस्टर्नी में पहुंचती हैं और ये दोनों आपस में संयोजित होकर ग्लाइकोप्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड का निर्माण करती हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में पृथक हुए डीएनए के खंडों को किसकी सहायता से देखा जा सकता है? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। In gel electrophoresis separate DNA segment can be visualise with the help of. आपके ऑप्शन है, पहला है चमकीले नीले प्रकाश में एसिटोकार्मिन से, दूसरा है अल्ट्रावायलेट विकिरण में इथीडियम ब्रोमाइड से, तीसरा है अल्ट्रावायलेट विकिरण में एसिटोकार्मिन से और चौथा है अवरक्त विकिरण में एथिडियम ब्रोमाइड से। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड यूवी विकिरण में एथिडियम ब्रोमाइड से। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यानी कि जेल वैद्युत संचलन में हम पृथक हुए डीएनए खंडों को तभी देख सकते हैं जब डीएनए को एथिलीन ब्रोमाइड नामक यौगिक से अभिरंजित यानी कि स्टेन किया जाता है और उन्हें पराबैंगनी विकिरणों से अनावृत करते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। ऑक्सीजन के परिवहन के संदर्भ में गलत कथन को पहचानिए। Identify the wrong statement with reference to transport of oxygen. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन थर्ड है वायु कूपिकाओं में एच प्लस आयन की उच्च सांद्रता ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनने में सहायक होती है।
तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन का बनना प्राथमिक तौर पर ऑक्सीजन के आंशिक दाब से संबंधित है। CO2 का आंशिक दाब हाइड्रोजन आयन की सांद्रता और तापक्रम तथा इसके साथ साथ कुछ अन्य कारकों से संबंधित होता है। यदि हम बात करें कूपिकाओं की, तो कूपिकाओं में उच्च ऑक्सीजन दाब तथा निम्न CO2 दाब तथा कम H प्लस आयन सांद्रता और निम्न तापक्रम होता है। वहाँ ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाने के लिए ये सभी घटक अनुकूल साबित होते हैं। जबकि यदि हम बात करें ऊतकों में, तो ऊतकों में ऑक्सीजन का दाब निम्न होता है, जबकि CO2 का दाब उच्च होता है, हाइड्रोजन आयन उच्च होते हैं, इसके साथ साथ तापक्रम भी उच्च होता है और ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन को तोड़ने के लिए अनुकूलित होते हैं। तो इस पॉइंट को आप नोट कर लीजिए कि कूपिकाओं में और ऊतक में क्या-क्या कंडीशन चाहिए होता है ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ने के लिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अर पुष्पक में क्या होता है? इंग्लिश में बोलेंगे रे फ्लोरेट्स हैव। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है इंफीरियर ओवरी, दूसरा ऑप्शन है सुपीरियर ओवरी, तीसरा है हाइपोगाइनस ओवरी और चौथा है हाफ इंफीरियर ओवरी। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है option first inferior ovary. Ray floret प्रकार का जो पुष्पक्रम है वो सूर्यमुखी में पाया जाता है। तो आप इस एग्जाम्पल को भी याद रखिएगा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, इको आर आई द्वारा पहचाने जाने वाला पैलिंड्रोमिक क्रम है। The specific palindromic sequence which is recognised by Eco R one is. तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। आप सभी जानते हैं कि जो पैलिंड्रोमिक क्रम होता है, पैलिंड्रोमिक क्रम का मतलब होता है जो आगे से और पीछे से पढ़ने में एक जैसा हो। तो आप देखेंगे फाइव प्राइमर थ्री प्राइमर का जो क्रम है वह है guanine, adenine, adenine, thymine, thymine और साइटोसिन। तो उसका जो कम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है थ्री प्राइमर फाइव, तो आप देखेंगे वो उल्टा है, यानी कि cytosine, thymine, thymine, adenine, adenine, guanine. तो ऊपर का जस्ट अपोजिट है नीचे वाला, यानी कि ऊपर वाले का अगर हम उल्टा पढ़ें तो नीचे वाला स्ट्रैंड आएगा। तो ऐसे स्ट्रैंड को हम बोलते हैं पैलिंड्रोमिक स्ट्रैंड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, प्रतिबंध एंजाइमों के विषय में गलत कथन को पहचानिए। Identify the wrong statement with regard to restriction enzyme. तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के विषय में अगर हम गलत कथन को चुने तो हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, चिपचिपे सिरे डीएनए लाइगेज द्वारा जोड़े जा सकते हैं। Sticky end can be joined by using DNA ligase. आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, निम्न में से कौन सा वहित मल उपचार के लिए अवायवीय आपंक संपाचित में डाला जाता है? तो ये अवायवीय आपंक संपाचित, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं एनएरोबिक स्लग डाइजेस्टर। तो which of the following is put into anaerobic sludge digester for further sewage treatment. तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर, एक्टिवेटेड स्लग।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, अंतःश्वसन के दौरान होने वाली सही घटनाओं का चयन करें। तो इसमें देखेंगे तो जो अंतःश्वसन के दौरान होने वाली घटनाएँ जो दो हैं, पहला है डायफ्राम का संकुचन और उसके अलावा है बाह्य अंतःपर्शुक पेशियों का संकुचन। तो ये दोनों घटनाएँ जो हैं वो सही हैं। तो इस हिसाब से हमारा राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फर्स्ट ए एवं बी। तो इंस्पायरेशन के दौरान कंट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम और contraction of external intercostal muscles, ये दोनों घटनाएँ होती हैं। तो ये दोनों जो हैं ए और बी में दिए हुए हैं, इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है, क्योंकि ऑप्शन फर्स्ट में ए और बी दिया हुआ है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, यदि तिलचट्टे का सिर हटा दिया जाए तो वह कुछ दिनों तक जीवित रह सकता है, इसका कारण बताना है आपको। If the head of cockroach is remove it may live for few days because. तो मैं आपको बता दूं कि जो तिलचट्टा होता है, तिलचट्टे के सिर में केवल कुछ ही तंत्रिका तंत्र होते हैं, जबकि मैक्सिमम तंत्रिका तंत्र उसके अधर भाग में स्थित होते हैं। तो इस हिसाब से जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है, सिर में तंत्रिका तंत्र का केवल छोटा भाग होता है, जबकि शेष शरीर के अधर भाग में स्थित होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, संघ कार्डेटा के लिए कौन सा कथन सही है? Which of the following statement are true for the phylum Chordata. तो यदि हम ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी और सही है, क्योंकि वर्टिब्रेटा में पृष्ठरज्जु केवल भ्रूणीय काल में उपस्थित होता है और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पृष्ठीय एवं खोखला होता है। तो ये दोनों ऑप्शन सही हैं, इसलिए हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर है, बी एवं सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, जीव को उनके जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग के लिए सुमेलित कीजिए। Match the organism with its use in biotechnology. तो इसमें देखें बैसिलस थुरिंजिनेसिस जो कि रिलेटेड है क्राई प्रोटीन से, यानी कि ए का फोर्थ से, बी यानी कि थर्मस एक्वेटिकस का होगा डीएनए पॉलीमरेज, बी का थर्ड से, सी यानी कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन का होगा क्लोनिक वेक्टर से, और डी का होगा सेकंड से। तो इस हिसाब से हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड, यानी कि बैसिलस थुरिंजिनेसिस का होगा क्राई प्रोटीन, थर्मस एक्वेटिकस का होगा डीएनए पॉलीमरेज से, सी एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन जो कि एक क्लोनिंग वेक्टर है तो सी का होगा फर्स्ट से, और डी का मैंने बताया है, बचा हुआ रह गया हमारा ऑप्शन सेकंड, प्रथम आरएनए डीएनए अणु का निर्माण। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, अनिवार्य तत्वों और पादपों में उनके कार्यों के विषय में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। Match the following concerning essential elements and their function in plants. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है, यानी कि जो लोहा है वो क्लोरोफिल के जैव संश्लेषण के लिए आवश्यक है।
वहीं यदि हम बात करें जिंक की तो यह आई ए ए बायोसिंथेसिस के लिए इन्वॉल्व होता है। उसके बाद है आपका बोरान, यह पराग के अंकुरण के लिए आवश्यक है। और वहीं बात करें मैग्नीज की तो यह जल का प्रकाश अपघटन कराता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 29 है, गलत कथन को चुनिए। तो इसमें से यदि हम इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चुनते हैं तो इसमें जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है, यानी कि ऑप्शन थर्ड है। रस दारू सबसे भीतरी द्वितीयक दारू होता है, यह एक अपेक्षाकृत हल्के रंग की होती है, यानी कि sapwood is the innermost secondary xylem and is lighter in colour. तो जो सैपवुड होते हैं इनरमोस्ट लेयर, वो लाइटर कलर नहीं होते हैं, यानी कि हल्के नहीं होते हैं, वो डार्क कलर के होते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट है ये गलत है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, मैच द फॉलोइंग. तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है, उत्प्रेरक क्रिया का निरोधक है वो है मेलोनेट, यानी कि ए का सेकंड के साथ, और बी पेप्टाइड बंध धारक होगा कोलेजन, कवकों की कोशिका भित्ति होगी काइटिन, और द्वितीयक उपापचय है रिसिन। तो ये था आज का सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट मिलाकर हमने कुल थर्टी क्वेश्चन को सॉल्व किया। बच गए हमारे सिक्सटीन क्वेश्चन, जिन्हें हम दो पार्ट में अलग-अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस तरह NEET 2020 में पूछे गए जितने भी बायोलॉजी के 90 क्वेश्चन हैं उन्हें आने वाले दिनों में हम कंप्लीट करेंगे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा जो नीट की तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनके भी हेल्प हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।